दोस्तों बिहार में बंपर भरती की नोटिफिकेशन आ चुकी है ये भरती की जो नोटिफिकेशन पहले भी आई थी लेकिन उसमें बहुत सारी जनकारी नहीं दी गई थी अब फिलाल इसका पूरा डीटेल नोटिफिकेशन आ चुका है ये बहाली करीब 496 पदों पे ये बहाली को निकाले गई है इस बहाली में काफी बेहतरीन जो अपरचुनीटी है सबी करने डेट को लिए दिये जा रहे है जो के बार पाचवी पास है या जो आठवी पास है ज जनकारी दिये थे कि कस्तुरवा विदाले में करिफ 4000 से भी अधिक सीटों पर भाली आ रही है जिसका पूरा डीटेल नोटिफिकेशन आ चुकी है इसकी पूरी पातरता बता दी गई है साथ ही इसमें केटेगेरी के लिए और ब्लॉक वाइज भी सीट की सूची आ चुकी ह सारी जनकारी हमारे ओफिसल वेपसाइट ओनलाइन अपडेट एस्टियम.in पे भी उपलब्त करा दी गई है तो आप इस वेपसाइट पर आएंगे और लेटेश जोब आले सक्षन में बिहार कस्तुरवा गांधी बाली का इसकुल भैकेंसी पर आपको क्लिक करना है जैसे ह आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप सारी जनकारी आप चाहे तो यहां से भी प्रात कर सकते हैं नीचे स्कॉल करेंगे अपलाई के प्रोसेस 15 तारिक से स्टार्ट होने जा रही है जो भी इलिजिवल कनीडेट है अभी हम सारी इलिजिवलेटी को समझेंगे वो सभी आवेदन कर सकते हैं बिहार के बाहर वाले जो भी कनीडेट है इसके लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे इसे में बहुत सारे सीट है करीब 8 अलग अलग परकार के सीट है तो बहुत सारे ऐसे पोस्ट है जिसके लिए आपको किसी भी परकार की पेमेंट नहीं देनी होगी इ या आप चाहे तो इनका official website पे भी आकर सारी जनकारी को समझ सकते हैं और यहाँ पर एक option मिलता है पातरता का जिस पर आप किलिक करेंगे और यहाँ पर किलिक करेंगे तो इसकी पातरता के लिए जो notification है जो आपके सामने खुल कर आ जाता है आईए सारी जनकारी समझते हैं फिर आगे हम बहुत सारी जनकारी इसके बताएंगे फॉर्म अपलाई करने से पहले यह सभी जनकारी को आपको जानना जरूरी है वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजे साथी चैनल को सुस्क्राइब करिए ताकि आने वाले जितने भी वीडियो के उनको भी मौका मिल रहा है हम नीचे से बात करते है जैसे यहाँ पर जो सहायक रोसुया के पद है जिसके लिए अगर कोई हवियारती पाचवी पास है या पाचवी से उपर छठी से लेकर मैटिक पास है उनको मौका मिलेगा जिसके के सिर्फ महिला उमिदबार ही आवेदन करेंगे जिनके लिए जो सीटे बताई गी हो आपको देखनों को मिल रहा और सेलरी आपको 6,000 रुपे आपको देखनों को मिलेगा यहाँ पर मुखे रोसुया की बात करें इसमें भी पाचवी अगर आप पास है तो अवेदन कर सकते हैं इसमें सिर्फ महिला अवेदन कर सक के पैंसोट सो रुपया उनको दी जाएगे यह जो कुछ पोस्ट है फ्रेंट इसके लिए किसी भी पर करके कोई एक्जाम आपका नहीं ली जाएगे जैसे यहाँ पर यह जो अलग अलग जो आप देख पोस्ट इसके लिए कोई एक्जाम नहीं ली जाएगे चोकिदार का जो पोश्ट है जो कि रात्री प्रहरी का है इसमें मैटिक पास मांगा गया इसमें पूरस महिला दोनों लोग आवेदन कर सकते हैं पैंसट सो रुपे आपको दी जाएगी उसके बाद अनुस सेवक की पद है जिसके लिए मैटिक मांगे गई है जिसमें महिला विद्वार से इसमें आवेदन मांगा गया पैंसट सो रुपे आपको दी जाएगी लेखा पाल साहया का जो पद है जिसके लिए आपको बताया गया है बीकम होनी चाहिए जिसके लिए आपकी सेलरी जो होगी पचासे सो होगी प्लस दो सो रुपया आवासी भत्ता भी आपको दी उसके अलावे यहाँ पर दिखेंगे कुछ यह जो पद है जो कि higher education वाले अभियारती के लिए जिसमें असनातक नियुनतम आपके होनी ही चाहिए और ऐसा नहीं कि असनातक आप कर लिए इसके लिए form को apply करेंगे तो यह बिल्कुल भी नहीं होगा असनातक के साथ भी सिक्षक पातरता की जो परिक्षा होती है जिसे citate होता है उसके अलावे आपने DL8 क्वालिफाई कर लिया होगा B8 किया होगा और citate भी क्वालिफाई किया होगा तो वैसे अभियारती को यहाँ पर मौकार दिया जा रहे है जिसमें salary 15,000 है किसी में आपको 13,000 है 13,000 है तो यहाँ प को 13,000 है मिलेगा वही जिसके लिए आपकी असनातक की जो डिग्री होगी बताया असनातक की डिग्री आपको RSIN को साथी गणीत में होगी या जी बिग्यान में होगी तो आवेदन आप कर सकते हैं और उसके अलावे ये भी आपकी पातरता होनी चाहिए तब इसके लिए अनुसुची जाती के जो भी लोग होंगे 42 वर्स और जो भी दिव्यांग होंगे उनको कुछ छूट यहां पर दिया जागा जो आपको यहां पर बताई गई है अब यहां पर और वी जनकारे समझते हैं पतों के निर्धारे संख्या देखेंगे टाइप 1, टाइप 3, टाइप 3 के जो इस्तिती में बताया गया है अन्सकालिक सिक्षिका जो कि विज्ञान एवं गनीत की दो सिक्षिकाओं में एक गनीत एवं दूसरी जी विज्ञान की होगी वही टाइप 3 के बारे में आपको बताई गई और यहां पर दिखें जो वाडेंसा सिक्षिका की पद जो है जिसमें अंग्रेजी एवं प्रिष्ट भूमी के उमिद्बारों को पराथमिकता दी जाएगी जो कि यहां पर बताए गया है जो अनुसेवक और रातरी प्रहरी की जो पद होगी जिसमें साइकल चलाने का ज्यान आवस्य होनी चाहिए तब आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे और जो भी पद है जिसके लिए आयू सिमा की गन्ना जो की जाएगी 1822 के अधर पर की जाएगी यहां पर आरक्षन के बारे में भी बताएगी कि जो आपको आरक्षन मिलेगा वो किस कैटेगरी के लिए कितने परसेंट हो आप यहां पर आकर देख सकते हैं आईया और भी जैनकारी नीचे आत देखते हैं अब यहां पर रिखती हो कि संख्षा बताईगे आपके कैटेगेरी जवाज जैसे किस कैटेगेरी में कितनी है जैसे आप देखेंगे जेनरल के तहत यह मेल के लिए फिमेल के लिए बताएगा एडब्लू एस के लिए एडब्लू एस फिमेल के लिए बिसी के लिए बिसी फिमेल के लिए यहाँ पर कैटेगेरी बाज बताई गई है जैसे कुल कितने सीट है जैसे वार्डेंस और सिक्षिका की जो टोटल सीट यहाँ पर निर्धारन किया गया है जो कि 331 पद है वही बात करें भासा सिक्षक की जो पद होगी जो कि करीब बताया गया कि 343 पद होगे इसी अनुसार यह जो टोटल पद की बात कर ले तो यहाँ पर आपको 49, 176 पदों पर यह बहाली होगी जिसमें सबसे अधिक हमने इसमें पद देखा है तो सबसे अधिक आपको सहायक रसुया की पद है जो कि करीब 1000 पद मान सकते 990 पदों पर यह बहाली होगी अब इसमें ज्वाइनिंग कैसे होगा कैसे इसमें सेलेक्शन होगा उसके बारे में बतायागी कि आवेदन करने के लिए आवेदा कनिवार रूप से बिहार राज के निवासी होगी यानि बिहार के कनिडेट ही इस फॉर्म को अपलाई करेंगे और बताया गया है कि जो भी योगिता धारी अवियार्थिक के द्वारा इनका जब ओनलाइन आवेदन होगा क्योंकि आवेदन ओनलाइन माध्यम से लिया जागा इनके जो वैप साइट है इसे वैप साइट पर चल रहा होंगे कि ओनलाइन जो फॉर्म को फिल होगा तो इसमें पैमेंट भी आपसे लिया जागे तो बिल्कुल लिया जागा बहुत सारे पद है जिसके लिए पैमेंट आपको नहीं ली जागे जिसकी जनकारी हम बताते है जैसे वार्डेंस और सिक्षका की जो पद है अ इसके आलावे भी अभयारति को जो अतरीक्त जो सुल्क होता है जो कि बैंक का निर्धारन चार्ज होता है वो आपको अतरीक्त आपको देने परेंगे उसके बाद बतायागे कि अनुस सेबक, रातरी प्रहरी, मुझे, रसोया, सहायक, रसोया के जो बद है जिनके लिए रखेगा और ओनलाइन करते समय अगर किनी को कोई गलती हो जाती है तो इडिट का भी आपको ऑप्सन मिलेगा यहाँ पर परिक्षा का जो आयोजोन होगा किस परकार होगा उसकी जनकारी दिया गया जैसे जितने भी टीचर वाले पद रखे गया जैसे वाडन सा सिक्ष का ह अंसकालिक सिक्ष का है लेखा पाल का जो पद है जिसके लिए 100 नंबर का आपका लिखित परिक्षा होगी यह अभी किलियर नहीं किया गया कि यह परिक्षा ओफलाइन या ओनलाइन होगा यह दोनों माध्य में से किसी एक माध्य में आयोजन किया जागा इन पदों के क्योंकि यहां पर बताएगे इंटर्व्यू आपसे नहीं लिया जागा यह लिखित बेस पे ही आपका अजो मेरिट है वो बनेगी जिसका नमबर अधीक होगा वैसे अभियारतियों को यहां पर मौका दिया जागा और कुछ पद यहां पर रखे गया अनुसेबक हो गया रात अजिसंक आते हैं तो इसमें आपको सेलेक्टेड वो लो करेंगे इसमें कोई एक्जाम आपसे नहीं ली जागे और साथ आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो देखी जागी और इंटर्व्यू अच्छा जाएगा तो आप इसमें सेलेक्टेड हो जाएंगे अब प्रसन कैसे पूछे जाएंगे उसकी जयनकारी बतायागे कि प्रसन पत्र में दो अंकोकार जो है दो दो परकार का होंगे जैसे 50 अंकों का आपको objective मिलेगा पचास अंकों का सब्जेक्टीब मिलेगा उस अनुसार सभी प्रसन आपका जो होंगे असनातक अस्तर के होंगे जिसमें लिक्यत परिक्षा एक घंटे की अबदी होगी तो ये इसका कुछ इंपोर्टेंट रूल्स था जो आपको फॉलो करना होगा ये करीब 10 पेज का ये पीडियाप है जिसमें सारी जनकारी बताईगी ये मेगा सूची किस अनुसार बनाया जागा उसकी जनकारी दी गई है अब अब दिखिए अबयार्थी जब लिक्षित परिक्षा देंगे लिक्षित परिक्षा में अकर कोई अबयार्थी का समान अंका आता है उनकी जनम तीथी पहले होगी उनका पैनल में नाम पहले रखा जागा ये यहाँ पर बता गया है उसके अलावे बार्डेन सिक्ष का के परतेक पद है तू चार अलग-अलग पैनल त्यार किये जाएंगे जैसे प्रारंभिक सिक्षा सास्त्र में जो वर्सिये परसिक्षन उसके अलावे वर्सिये डियलेड बीएड जो परिक्षा वाले सिक्षक पातरता उतिर्ण किये हुए है वैसे अवियार्थी के लिए यहाँ पर बताया गया है मतलब यहाँ पर जो चार अलग-अलग पैनल बनाया जाएंगे जिसे यहाँ पर पहला पैनल बनेगा परारंभिक सिक्षा सास्त्र में दो वर्सिये परसिक्षन जो किये हुए है जैसे डियलेड वाले अवियार्थी उनका एक अलग पैनल होगा परारंभिक सिक्षा सास्त्र में जो दो वर्सिये परसिक्षन साथ ही डियलेड बियेड परनतो सिक्षक पातरता उतिर्ण नहीं किये उनके लिए अलग बनेगा और उसके बाद जो सिक्षक पातरता परक्षा उतिर्ण किये है उनके लिए अलग बनेगा और बीना सिक्षक पातरता परक्षा उतिर्ण बाले विधार्थी के लिए जो पैनल हो अलग से बनाया जाएंगे तो इस परकार ये चार अलग अलग परकार के पैनल त्यार करेगी उसके अनुसार आपको selection किया जाएगा अब कुछ ऐसे पद है जिसमें पाचवी मांगे गई है पाचवी तब ली जाएगी जब यहाँ पर बताएगा कि मैटिक उतिन अभियार्थी नहीं पाये जाते है उस case में जो candidate पाचवी उतिन है उनको भी इसमे selection किया जाएगा इस चीज को ध्यान रखिएगा तो ये इनका selection process था हमने सारी जनकारी बताया इस बहाली को कैसे आप apply करेंगा उस पर जल्द ही आपको वीडियो मिलेगा जैसे इसका link active होगा तो सारी जनकारी इस website पर उपलब्द है तो सारी जनकारी एक बार आकर आप क्लियर हो पाए फिर भी कोई doubt confusion है comment करकर पूछ सकते हैं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद